नमस्कार, मैं NIDHI RATAN, आप देख रहे हैं National Dastak, तस्वीर भारत की। बछड़े से ट्रेन टकराई और ट्रेन घायल हो गई। जी हाँ, आपने सही सुना, बछड़े से ट्रेन टकराई और वंदे भारत ट्रेन घायल हो गई। आए दिन ऐसी खबरें हमारे सामने आती हैं कि कभी वंदे भारत ट्रेन बछड़े से टकरा जाती है, कभी भैंस उसके आगे आ जाती है, कभी पत्थर आ जाता है, कभी झाड़ फूल और पेड़ पौधे आ जाते हैं, जिसकी वजह से वंदे भारत ट्रेन के पार्ट डैमेज हो जाते हैं, आगे का जो पोर्शन है वो टूट जाता है। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ कि बछड़े के ट्रेन के नीचे आने से वंदे भारत ट्रेन घायल हो गई, जिसका उद्घाटन हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी ने किया था। नरेंद्र modi जी ने कितनी उम्मीदों के साथ वंदे भारत ट्रेन चलाई, लेकिन बछड़े की हिम्मत तो देखिए, वंदे भारत ट्रेन को घायल कर दिया। केस किस पर होना चाहिए, बछड़े के मालिक पर या जो किसान गाय भैंस रखते हैं उनके ऊपर? क्योंकि इस तरीके का स्टेटमेंट भी जारी किया गया था कि अगर ट्रेन के ट्रैक पर कोई गाय भैंस आ जाए उसके मालिक पर एफआईआर होगी, लेकिन अब तो वंदे भारत ट्रेन डैमेज हो गई है। आखिर अब क्या करेगी हमारी सरकार, अब क्या करेगी मेन स्ट्रीम मीडिया? मेन स्ट्रीम मीडिया को अब मनु मीडिया कहना चाहिए, क्योंकि मनु मीडिया दिन रात बैठ के हिंदू मुसलमान कर रही है, दिन रात बैठ के आफ्ताब और श्रद्धा कर रही है, दिन रात बैठ के वो दंगे भड़काने की कोशिश कर रही है, समाज के बीच जहर उगल रही है और समाज में नफरत पैदा कर रही है, जातीय हिंसा, धार्मिक हिंसा को बढ़ावा देने का लगातार प्रयास कर रही है। सोचिए, मोरबी घटना याद है, बिल्किस बानो याद है, गुजरात इलेक्शन याद है, हिमाचल इलेक्शन याद है। इन सब मुद्दों को छोड़कर हमारी मनु मीडिया आफ्ताब और श्रद्धा दिखा रही है। ये कोई पहली बार नहीं हुआ है और ना ही आखिरी बार हुआ है। ना मैं आफ्ताब के समर्थन में हूँ, ना ही श्रद्धा के, लेकिन इस देश में जो वायलेंस होती है मैं उसके खिलाफ हूँ कि इस देश में किस तरीके से लोग हिंसक बनते जा रहे हैं और मेन स्ट्रीम मीडिया आरोपी को पकड़ने के बजाय उस पर डिबेट हो रहे हैं। हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया की मशहूर एंकर रूबिका लियाकत वो ज्ञान दे रही थी ऑन स्क्रीन आके कि लड़कियों को माँ-बाप का कहना मानना चाहिए। लड़कियां अगर माँ-बाप के खिलाफ जाकर किसी से प्यार करती हैं, किसी से शादी करती हैं, किसी के साथ लिव इन में रहती हैं, तो उनके साथ ऐसा ही होना चाहिए। सोचिए, इस तरीके का एंटी वुमेन कमेंट कर रही थी ऑन स्क्रीन आकर, इस तरीके से भड़काऊ भाषण दे रही थी।
ये तब खामोश क्यों हो जाती हैं जब अरेंज मैरिज करते हैं घर वाले, डोमेस्टिक वायलेंस होता है, मारपीट होती है, तेजाब डालकर मार दिया जाता है, दहेज न लाने पर उनकी हत्या कर दी जाती है, बच्चा पैदा होने पर भी उनकी हत्या हो जाती है, लड़का पैदा हो जाता है तो समस्या, लड़की पैदा हो जाए तो समस्या। तब मेन स्ट्रीम मीडिया इसको उस एंगल से क्यों नहीं देखता है कि घर वाले जबरन शादी कर देते हैं, इस तरीके की वायलेंस को क्यों रोक-, रोकने की कोशिश नहीं करता। हमारे देश में हर एक सेकंड ना जाने महिलाएं, लड़कियां, बच्चियां किसी ना किसी चीज़ का शिकार होकर अपनी जान दे रही हैं। घरेलू हिंसा से लेके लिव इन रिलेशन तक, डोमेस्टिक वायलेंस से लेके बलात्कार तक। लेकिन बलात्कार से मुझे याद आया, बलात्कारियों को जब बरी किया जाएगा तो देश की दशा क्या होगी, आफ्ताब जैसे लोगों में हिम्मत बढ़ती जाएगी। जिस तरीके से बिल्किस बानो के रेपिस्टों को संस्कारी बताने वाले को टिकट बांटा जा रहा है, उस हिसाब से तो ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी में उन्हीं लोगों को पद दिया जाता है जिसका अपराध जितना बड़ा होगा उसका पद उतना ही बड़ा होगा। किस तरीके से मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो आपको भ्रमित कर रही है। मोरबी की घटना में सब खामोश, एक दो दिन खबरें चली, लेकिन पिछले एक हफ्ते से आपको आफ्ताब श्रद्धा के इस न्यूज़ को लेके भ्रमित किया जा रहा है। उसके बाद न जाने कितनी घटना हमारे सामने आई, सूटकेस में बच्ची की लाश मिलती है, ऑन स्क्रीन आकर एक व्यक्ति अपनी गर्लफ्रेंड का गला रेत कर हत्या कर देता है, लेकिन मीडिया खामोश है क्योंकि आरोपी मुस्लिम नहीं है, आरोपी का नाम अरबी शब्द नहीं है, आरोपी का नाम आफ्ताब है, इसलिए मिनिस्ट्री मीडिया उस खबर को हवा दे रही है। लेकिन ज़रूरी बात, आज की सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी खबर है मैं उस पर भी बात करूंगी कि केजरीवाल सरकार किस तरीके से बहुजनों से नफरत करती है, बहुजन समाज के लोगों से वो सिर्फ वोट के नाम पे इस्तेमाल करना जानती है। किस तरीके से केजरीवाल सरकार के मंत्री satendrajain को जेल के अंदर मालिश का लुत्फ उठाते हुए देखा जा रहा है, वीडियो जारी हो रही है, फुटेज जारी हो रही हैं, लेकिन केजरीवाल का आप जब स्पीच सुनेंगे तो उनका ही भाषण में ये लाइनें थी कि हम ऐसे अपराधों को कम कर रहे हैं जो जेल की सलाखों के पीछे होते हैं, लेकिन उन्हीं के मंत्रियों को आलीशान सुख सुविधाएं दी जा रही हैं, मसाज दी जा रही है, और उनके पास बै-, देखे हुए आप रिमोट को भी देख सकते हैं कि किस तरीके से जेल के अंदर उनकी ज़रूरतों का ध्यान रखा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर जो हक अधिकारों की बात करेगा उसके साथ क्या स्थिति हो जाती है वो बहुत ही ज़्यादा बदतर है। rajendrapalgautam याद है, वही आम आदमी पार्टी के पूर्व सोशल जस्टिस मंत्री, जिन्होंने फंडामेंटल राइट्स के तहत बुद्धिज्म के अकॉर्डिंग सिर्फ बाबा साहब की 22 प्रतिज्ञाओं का अनुसरण किया, तो उनको न जाने धर्म विरोधी, राष्ट्रीय विरोधी इस तरीके से शब्दों से नवाजा गया और उनको इस्तीफा देने पे मजबूर कर दिया गया। सोचो ये है बहुजनों की दशा। लेकिन rajendrapalgautam का नाम एमसीडी इलेक्शन के स्टार प्रचारक में है, क्योंकि केजरीवाल को बहुजनों का वोट चाहिए। किस तरीके से आम आदमी पार्टी के मंत्री satendrajain को मनी लॉन्ड्री के केस में जेल में डाला गया और केजरीवाल इस पर सफाई देते हुए कहते हैं कि उनको परेशानियां हो रही हैं, उनको शारीरिक दिक्कतों के कारण उनको ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, उनको मसाज प्रोवाइड की जा रही है। ये है दशा जाति के आधार पर आपकी जेल की सलाखों के पीछे किस तरीके की सुविधा मिलती है। दिलीप मंडल लिखते हैं कि 83 साल के बुजुर्ग पार्किंसंस के मरीज आदिवासी अधिकार कार्यकर्ता स्टैन स्वामी को पानी पीने के लिए जेल में कई महीने तक स्ट्रॉ नहीं दिया, सिरप बोतल नहीं दिया। यहाँ satendrajain को मसाज दे रहे हैं, सिर में मालिश हो रही है, न्याय नाम की कोई चीज़ नहीं देश में, स्वामी तो यही सब झेलते हुए मर गए। सोचिए स्टैन स्वामी जो मानव अधिकारों की बात करते हैं, जो जस्टिस की बात करते हैं, जो राइट्स को लेके सरकार से सवाल करते हैं, सरकार ने उनकी जान ले ली, सरकार ने उनको पीने के पानी के लिए स्ट्रॉ प्रोवाइड नहीं किया और यहाँ पे आम आदमी पार्टी के मंत्री को मसाज दी जा रही है। आम आदमी पार्टी के मंत्री को कहा जा रहा है कि वो तकलीफ में, परेशानियों में, और इस पर ही मनीष सिसोदिया का ट्वीट आता है और सफाई देते हुए कहते हैं कि किसी की परेशानी का इस तरीके से मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। सोचिए वो तब उन ट्विटर पे क्यों एक्टिवेट नहीं होते हैं कि बहुजन समाज के मंत्री को इस्तीफा देना पड़ता है। बहुजन समाज के व्यक्ति के घर के आगे बजरंग दल वाले जय श्री राम के नारे लगाते हैं। बहुजन समाज के व्यक्ति को जान से मारने की धमकी दी जाती है। बहुजन समाज के व्यक्ति के पूरे परिवार को ख़त्म करने की धमकी दी जाती है। बहुजन समाज के मंत्री का गला काटने पर 50 लाख का इनाम रखा जाता है, तो इनके ट्वीट एक्टिवेट नहीं होते हैं। लेकिन satendrajain के सपोर्ट में किस तरीके से केजरीवाल और SANJAYSINGH और मनीष सिसोदिया हो, सब कोई एक्टिव होकर लगातार ट्वीट कर रहा है और मसाज वाले इंसिडेंट पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहा है। तो सोचिए आप कि जाति है कि जाति नहीं, आपका बच्चा, आप और आपके समाज का मंत्री भी सुरक्षित नहीं है इस देश में। और बहुजन समाज को लगता है कि बहुजन समाज के हाथ में एक दिन सत्ता आएगी, तो वो गलत फहमी में है, वो गफलत में है, क्योंकि बहुजन समाज के हक अधिकारों को ख़त्म किया जा रहा है।
शिक्षा छीनी जा रही है, रोजगार छीना जा रहा है, बेरोजगार बनाया जा रहा है, आरक्षण छीना जा रहा है उनका, और संविधान को ख़त्म करने की लगातार हमारी सरकार, मिनिस्ट्री, मीडिया और पावर सेंटर्स में बैठे लोग जो हैं वो इस तरीके की रणनीति बना रहे हैं कि बहुजन समाज ना मंत्री पद पर जा पाएगा, ना स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी जा पाएगा। अब आपको तय करना है आपके लिए क्या ज़रूरी है कि बहुजन समाज के कार्यकर्ता को, बहुजन समाज के मंत्री को किस तरीके से ट्रीट किया जाता है एक पार्टी में और जेल की सलाखों के पीछे। और वही अगर आपकी जाति जनरल कैटेगरी से आती है, आपकी जाति किसी सवर्ण समाज से आती है, तो आपको किस तरीके का लाभ दिया जाता है, किस तरीके की सुख सुविधाएं दी जाती हैं। सोचिए, लालू प्रसाद यादव हैं, वही नाम जो जस्टिस के लिए जाने जाते हैं, जिन्होंने बच्चों के पढ़ने के लिए चरवा विद्यालय खोला, चारा घोटाले में जेल की सलाखों के पीछे डाला गया। यह है बहुजन समाज की स्थिति। विजय माल्या, नीरव modi, बलात्कार करके आप सत्ता में आ सकते हैं, लेकिन आप कॉलेज, यूनिवर्सिटी, जस्टिस अधिकारों की बात करेंगे तो आपके यहाँ ईडी का छापका, आपके यहाँ आईटी सेल बिठा देंगे, आपके यहाँ सीबीआई जांच बिठा देंगे और ना जाने तमाम तरीके के प्रोपेगेंडा के जाल में फंसा कर आपको जेल की सलाखों के पीछे भेज देंगे। आज मेंस डे है, मेंस डे में भी हमारे देश में भेदभाव होता है। अगर आप बहुजन समाज की जाति से आते हैं तो आपके साथ किस तरीके का वो भेदभाव होगा, जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव के साथ हुआ, rajendrapalgautam के साथ हुआ, जिस तरीके से स्टैन स्वामी के साथ हुआ। तो यहाँ पर जातियों के नाम पर इंसाफ मिलता है, जातियों के आधार पे न्याय मिलता है। इस वीडियो पे आपकी क्या प्रतिक्रिया है आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और माननीय नरेंद्र modi जी के द्वारा चलाई गई वंदे भारत घायल हो चुकी है, इसको लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।